नमस्कार, dechu channel पर आपका स्वागत है। बात करेंगे राजस्थान मौसम के बारे में। अगले पाँच से छः घंटों के दौरान राजस्थान के कई जिलों में काफ़ी तेज़ बारिश होने की संभावना है। दोपहर से दो बजे के से लगाकर शाम के सात बजे के बीच में मौसम आकलन बता रहे हैं और सात बजे के बाद में आपको तत्कालीन मौसम पूर्वानुमान जानकारी दी जाएगी। तो शाम के सात बजे तक मौसम की जानकारी इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो राजस्थान के क्षेत्र में लगभग दोपहर से लगाकर शाम तक देखा जाए तो काफ़ी जिलों में तेज़ बारिश होने की संभावना है। हालांकि दक्षिण पश्चिम जिलों में बारिश का दायरा ज़्यादा देखने मिलेगा। आज भी लगभग देखा जाए संपूर्ण राजस्थान के क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर कहीं हल्की तो कहीं मध्यम से लगाकर तेज़ बारिश होने की संभावना है। बीकानेर संभाग के क्षेत्रों में भी लगभग अगले पाँच से छः घंटों के दौरान कहीं हल्की तो कहीं मध्यम से लगाकर तेज़ बारिश होने की संभावना बन रही है। तो सबसे पहले राजस्थान के दक्षिण पश्चिम जिलों की बात कर लेते हैं। अगले पाँच से छः घंटों के दौरान कैसा रहेगा मौसम। अगले पाँच से छः घंटों के दौरान दक्षिण पश्चिम जिला में कहीं हल्की तो कहीं मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश का दौर देखने को मिलेगा। जो जैसलमेर, बाड़मेर, पाली, जालोर, सिरोही, जोधपुर के क्षेत्र में लगभग संपूर्ण क्षेत्र आते हैं जोधपुर संभाग के। इन जिलों में लगभग अगले पाँच से छः घंटों के दौरान मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। और आज रात्रि देर रात तक देखा जाए इन जिलों में कहीं हल्की तो कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। ज़्यादातर भागों में खंड बारिश होने की संभावना है। जोधपुर के जो दक्षिणी क्षेत्र, दक्षिण पश्चिम क्षेत्र हैं और जो बाड़मेर के जो दक्षिण पश्चिम क्षेत्र से लगाकर कुछ उत्तरी क्षेत्र है वहाँ पर लगभग देखा जाए बाड़मेर, जोधपुर के क्षेत्र में देखा जाए लगभग 200 किलोमीटर की राउंड के चक्कर में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश होने की संभावना है। जैसलमेर के क्षेत्र में देखा जाए अगले पाँच छः घंटों के दौरान लगभग देर रात तक देखा जाए जैसलमेर के क्षेत्र में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। जैसलमेर के तो पाकिस्तान के सटे बॉर्डर क्षेत्र से लगाकर लगभग जोधपुर के सटे हुए क्षेत्र वहाँ पर देखा जाए तो काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। लगभग जैसलमेर के संपूर्ण क्षेत्रों में बारिश होने की संभावना है। कहीं कहीं कुछ ऐसे इलाके आ, आ सकते हैं जो कुछ सूखे रह सकते हैं। लगभग संपूर्ण क्षेत्र में अगले पाँच से छः घंटों के दौरान और शाम से लगाकर देर रात तक देखा जाए काफ़ी तेज, मध्यम तेज, कहीं मूसलाधार बारिश का दौर है। जो कुछ जैसलमेर के दक्षिणी क्षेत्र आते हैं जो देवीकोट के आसपास क्षेत्र हैं, कुछ बाड़मेर और जैसलमेर के जो सटे हुए क्षेत्र है, शम के आसपास क्षेत्र हैं, उन क्षेत्र में कहीं कहीं मध्यम से लगाकर भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। और जोधपुर के क्षेत्र की बात करें, जोधपुर के जो जोधपुर शहर से लगाकर शहर के आसपास में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश का दौर देखने मिलेगा। कहीं कहीं मध्यम से लगाकर भारी बारिश का दौर जोधपुर शहर से लगाकर जोधपुर के जो पूर्व क्षेत्र आते हैं, बिलाड़ा, लूणी, पीपाड़ के आसपास क्षेत्र हैं, जो भोपालगढ़ से लगाकर साड़ी तक के क्षेत्र है, उन क्षेत्र में कहीं कहीं मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश होने की संभावना है। और जोधपुर के जो दक्षिणी क्षेत्र आते हैं, कल्याणपुर के आसपास क्षेत्र हैं, जो अगलाई के आसपास क्षेत्र हैं, बालेसर हैं, कुछ बाड़मेर जोधपुर के जो सटे हुए क्षेत्र है, उन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर तेज बारिश, कहीं कहीं मूसलाधार बारिश का दौर देखने को मिलेगा।
पश्चिमी क्षेत्र हैं जो अगलाई बालेसर से लगाकर क्षेत्रावास सुलकिया तला आसलाई के आसपास क्षेत्र हैं, dechu, फलोदी, बाप देना के आसपास क्षेत्र हैं और जो छाड़ी ओसियो से लगाकर कहीं कहीं मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश होने की संभावना रहेगी। और बाकी इलाका जो नागौर के सटे हुए क्षेत्र हैं, जो नौ के आसपास क्षेत्र हैं, नागौर शहर से लगाकर इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर भारी बारिश देखने को मिल सकती है। पूरी क्षेत्रों में जो असिंदा के आसपास क्षेत्र हैं, दुंदड़ा के आसपास क्षेत्रों में काफ़ी तेज़ बारिश होने की संभावना रहेगी। और बाड़मेर की बात करें तो बाड़मेर के लगभग संपूर्ण क्षेत्रों में कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज़ बारिश होने की संभावना है। और बाड़मेर के जो पश्चिम में देखा जाए तो बाड़मेर शहर से लगाकर लगभग रामसर तक, रामसर के आसपास क्षेत्र में कहीं हल्की कहीं मध्यम लगाकर ज़्यादातर भागों में छुटपुट जगहों पर बारिश होने की संभावना रहेगी जो बाड़मेर के रामसर के क्षेत्रों में। लेकिन कहीं कहीं मध्यम से लगाकर तेज़ बारिश का दौर है रामसर के क्षेत्रों में देखने मिल सकता है। खासकर बाड़मेर के दक्षिण क्षेत्र हैं, बाकासर, गटर रोड के आसपास क्षेत्र हैं, कुछ जो गोड़ा गोड़ा मालानी और राम जी का गोल बोट के आसपास क्षेत्र हैं, बालोतरा, समदड़ी, कुछ पचपदरा के आसपास क्षेत्र हैं, कल्याणपुर के और जो पचपदरा का जो सटे हुए क्षेत्र है उन क्षेत्र में कहीं कहीं मध्यम से लगाकर भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। और जालोर सिरोही के कई क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर जालोर के खासकर ज़्यादातर भागों में कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश का दौर देखने को मिलेगा। खासकर खंड बारिश होने की संभावना रहेगी। जालोर के क्षेत्रों में कहीं कहीं मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश का दौर भी देखने को मिलेगा। लगभग जालोर के हर क्षेत्र में कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश का दौर देखने को मिलेगा। और सिरोही में कहीं कहीं मध्यम से लगाकर भारी बारिश होने की संभावना रहेगी। चल सिरोही शहर से लगाकर जो दक्षिण क्षेत्र आते हैं, अमाजी आबू रोड के आसपास क्षेत्र हैं और माउंट आबू के आसपास क्षेत्र हैं और जो जसवंतपुरा के आसपास क्षेत्र हैं, वहाँ पर जो सिरोही उदयपुर के छठे हुए क्षेत्र हैं उन क्षेत्रों में लगभग अगले दस से बारह घंटों के दौरान कहीं कहीं मध्यम से लगाकर भारी से अति भारी बारिश देखने को मिल सकती है। और पाली के क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। पाली के लगभग संपूर्ण जिले के क्षेत्र में काफ़ी जगहों पर कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। उसके बाद बात करते हैं दक्षिण पूर्व जिलों की। दक्षिण पूर्व जिलों में देखा जाए तो जो जो उदयपुर संभाग के दक्षिण जिले आते हैं, जो बांसवाड़ा है, डूंगरपुर है, प्रतापगढ़ है, उदयपुर शहर से लगाकर काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर भारी बारिश होने की संभावना है। उदयपुर स्वयं देखा जाए उदयपुर शहर से लगाकर उदयपुर से जो राजसमंद है, उदयपुर के क्षेत्र हैं, चित्तौड़गढ़ है, प्रतापगढ़ है, इन जिलों में कहीं कहीं भारी से अति भारी बारिश देखने को मिल सकती है। दोपहर से लगाकर देर रात की टाइम में देखा जाए तो इन जिलों में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर भारी बारिश होने की संभावना है। लेकिन इन क्षेत्रों में लगातार तीस सितंबर तक देखा जाए तो कहीं मूसलाधार तो कभी मध्यम से लगाकर भारी बारिश का दौर जारी रहेगा। उसके बाद बात करते हैं उत्तर दक्षिण पूर्व जिलों की। दक्षिण उत्तर पश्चिम में जो कोटा, बारा, झालावाड़, कोटा, बूंदी के आसपास क्षेत्रों हैं, इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश का दौर देखने को मिलेगा। तो बूंदी है, बारा, कोटा, झालावाड़ के क्षेत्रों में।
उसके बाद बात करते हैं उत्तर पूर्व जिलों की। उत्तर पूर्व जिलों में काफ़ी जगहों पर लगभग अगले पाँच छः घंटों के दौरान इन इन जिलों में कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। नागौर में भी काफ़ी जगहों पर अगले पाँच छः घंटों के दौरान तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। नागौर शहर से लगाकर खासकर नागौर के जो डीडवाना है, मकराना, मेड़ता सिटी के आसपास क्षेत्र हैं, कुचेरा है, जायल के आसपास, जायल के आसपास हल्की बारिश होने की संभावना है। खासकर पूर्व क्षेत्र में जो डीडवाना, मकराना, डिगना, मेड़ता सिटी, मेड़ता रोड के आसपास, नावा के आसपास क्षेत्र है, परबतसर के आसपास क्षेत्र में कहीं कहीं मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश का दौर देखने को मिलेगा। और अजमेर के क्षेत्र में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश का दौर देखने को मिलेगा। अजमेर के खासकर जो अजमेर शहर से लगाकर अजमेर के जो दक्षिणी क्षेत्र आते हैं, अजमेर शहर से लगाकर ब्यावर के आसपास क्षेत्र है, अजमेर पाले के जो सटे हुए क्षेत्र है, उन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। लगभग आज दोपहर से लगाकर शाम या देर रात तक के बीच में अजमेर के कई क्षेत्रों में मध्यम से लगाकर भारी बारिश का दौर देखने को मिल सकता है। और टोंक है, सवाईमाधोपुर क्षेत्र है, करौली, धौलपुर, भरतपुर तो दौसा, जयपुर, अलवर, सीकर, झुंझुनू और चूरू के लगभग इन सभी क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर लगभग अगले पाँच छः घंटों के दौरान लगातार देर रात के बीच में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है और कहीं कहीं मूसलाधार बारिश का दौर देखने को मिलेगा। जो सीकर हैं, जयपुर, अलवर, झुंझुनू, शुरू के इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर बारिश में कमियाँ देखने मिल रही थी, लेकिन आज से इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर बारिश पड़ने की संभावना है। और शुरू के कई क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश का दौर देखने को मिलेगा। जो तारानगर के आसपास क्षेत्र है, राजगढ़, चूरू शहर से लगाकर रतनगढ़ के आसपास क्षेत्र है, लाडरू के आसपास क्षेत्र है, जो सरदार शहर से लगाकर जो बीकानेर के सटे हुए क्षेत्र है, उन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश का दौर है, जो कि आज दोपहर से लगाकर देर रात के बीच में काफ़ी जगहों पर मूसलाधार बारिश होने की संभावना रहेगी। झुंझुनू है, सीकर है, सभी क्षेत्रों में काफ़ी तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। और उसके बाद बात करते हैं उत्तर पश्चिम जिलों की। उत्तर पश्चिमी गंगानगर, बीकानेर, हनुमानगढ़ के क्षेत्र हैं, इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। बीकानेर में काफ़ी जगहों पर तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। बीकानेर शहर से लगाकर लूणकरणसर, खजुवाला, रजीतपुरा और जो रावला मंडी के आसपास क्षेत्र है, जो देशनोक के आसपास क्षेत्र है, कोलायत है, नोखा के आसपास क्षेत्र है, जो बीकानेर शुरू के सटे हुए क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। और हनुमानगढ़ के क्षेत्र में काफ़ी जगहों पर कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना रहेगी आज ऊपर से लगाकर देर रात के बीच में। और गंगानगर में खासकर क्षेत्र में कहीं हल्की कहीं बूंदाबांदी, कहीं मौसम ज़्यादातर भागों में बीच बीच में शुष्क भी बना रहेगा। ना जो गंगानगर के खासकर दक्षिणी क्षेत्र आते हैं, जो कुछ बीकानेर के सटे हुए क्षेत्र हैं, पूर्व में जो हनुमानगढ़ के सटे हुए क्षेत्र है, इन क्षेत्रों में कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। गंगानगर शहर के आसपास में काफ़ी जगहों पर बारिश देखने को मिलेगी और कहीं कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश भी देखने को मिलेगी। लेकिन तेईस सितंबर के आसपास में गंगानगर, हनुमानगढ़ के कई क्षेत्रों में मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश का दौर देखने को मिल सकता है। यानी तेईस और चौबीस सितंबर के दो दिनों के लिए गंगानगर, हनुमानगढ़ और बीकानेर के लिए खास दिन रहेगा। इन जिलों में काफ़ी जगहों पर मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश का दौर देखने को मिलेगा। तो आज के मौसम समाचार में इतना ही। तो आप हमारे यूट्यूब channel पर पहली बार आए तो you video को लाइक कर दें, channel को सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद, जय भारत।